नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है और हमारे CGPSC Mains Programme पर भी। इस वीडियो पर हम चर्चा करेंगे क्वेश्चंस के एक्सप्लेनेशन पर। ये क्वेश्चन Discussion Community पर आपके सामने 1 मार्च को प्रदर्शित किया गया था। यह क्वेश्चन संबंधित है भौतिक विभाजन या फिजिकल डिवीजन टॉपिक से और यह टॉपिक संबंधित है भारत का भूगोल इंडियन ज्योग्राफी विषय से और यह विषय हमारे CGPSC मेन सिलेबस के पेपर 5 के भाग 2 का हिस्सा बनता है। इस क्वेश्चन के आंसर एक्सप्लेनेशन के साथ साथ हम यह भी चर्चा करते जाएंगे कि कैसे हम अपने उत्तर के अच्छे यहाँ पर कंटेंट का चयन करेंगे, कैसे उसे एक अच्छे शब्दों में रखेंगे और साथ ही प्रेजेंटेशन पर या फिर आप कह सकते हैं कि प्रेजेंटेशन पर मानचित्रों का कैसे बेहतर उपयोग किया जा सके जिससे हमें अधिक से अधिक स्कोर मिले दूसरों की तुलना पर, इन सारे बातों को भी ध्यान में रखा जाएगा। तो जो क्वेश्चन आपको 1 मार्च पर दिखाए गए थे Discussion Community पर, मुख्य रूप से अगर आप उसे देखें तो भौतिक विभाजन के सबसे महत्वपूर्ण और सबसे प्रमुख भाग पर आधारित वह प्रश्नों का संग्रह था। हिमालय, हिमालय को सब मैंने सारे ही भौतिक विभाजन का सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पर टॉपिक इसलिए कहा क्योंकि हिमालय की अगर हम बात करें तो ये भारत की उत्पत्ति, इतिहास, इन सारी चीज़ों से जुड़ा हुआ है। हिमालय जो है भारत की जलवायु से जुड़ा हुआ है, हिमालय भारत की अपवाह तंत्र से जुड़ा हुआ है, हिमालय भारत की विश्व में जो अवस्थिति बनी हुई है उससे भी जुड़ा हुआ है। तो हिमालय सिर्फ एक भौतिक भाग के रूप में हम उसे नहीं देख सकते। हिमालय की विशेषता भूगोल के अन्य विषयों, अन्य टॉपिक पर भी जाकर जुड़ जाती है। इस कारण से हमने इसे पूरी भौतिक विभाजन का सबसे महत्वपूर्ण भाग कहा है। तो चलिए आगे की चर्चा हम शुरू करते हैं क्वेश्चन के आंसर एक्सप्लेनेशन पर। सबसे पहले हम शुरू करेंगे क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 पर अगर आप देखें तो आपसे पूछा गया है कि what are the features of Himalaya या फिर हिमालय की विशेषताएं क्या हैं। इस क्वेश्चन के आंसर्स जब हम फ्रेम करेंगे तो फ्रेम करते समय जैसा मैंने आपको बताया कि पहले हम थोड़ा सा रुकेंगे और रुकने के बाद हम 3 पिलर्स ऑफ आंसर राइटिंग पर अपने ध्यान को केंद्रित करेंगे। 3 पिलर्स ऑफ आंसर राइटिंग क्या थे? तो सबसे पहला तो कंटेंट, फिर दूसरा भाषा शैली और तीसरा है यहाँ पर प्रेजेंटेशन। कंटेंट को पहला पिलर कहने का तात्पर्य यह है कि सबसे महत्वपूर्ण भी है क्योंकि सबसे पहले हमने यहाँ पर रखा हुआ है कि जो भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है उस क्वेश्चन को पहले आप समझिए कि वो पूछना क्या चाहता है, उसके बाद आप सबसे उपयुक्त कंटेंट का चयन करें। कंटेंट ऐसा होना चाहिए कि सही हो, अर्थात जो पूछा जा रहा है उससे ही वही आप बता रहे हैं। और दूसरा जो महत्वता आपको ध्यान में रखना है, अपने ध्यान में रखना है, वो ये है कि टू द पॉइंट होना चाहिए। अर्थात कोई भी बात जब आप कर रहे हैं तो आपको घुमा फिरा कर नहीं रखना है। आपके पास में शब्द सीमा होंगी तो आपको उस सीमित शब्दों के अंदर ही अपने आप को वहां पर प्रस्तुत करना होगा। दूसरा पिलर मैंने आपको ये बताया था कि अच्छी भाषा शैली होनी चाहिए, अर्थात जब आप आंसर लिखें या फिर जब जांचकर्ता आपके कॉपी को देखे तो उसे कॉपी देखते समय किसी ऐसा ना लगना चाहिए कि किसी स्कूल कॉलेज के बच्चे ने वो पेपर लिखा है, उसे सिविल सर्वेंट वाला भाव आना चाहिए। अर्थात भाषा की जो पकड़ होगी, साथ ही जो वाक्यों का आप यहाँ पर फॉर्मेशन करेंगे वो भी एक अच्छे स्तर का होना चाहिए। इतना क्लिष्ट, इतना जटिल भी नहीं होना चाहिए कि वो समझने में थोड़ी सी दिक्कत दे। तो आपको स्टैंडर्ड और इजी ये दोनों ही चीज़ भाषा शैली पर अपनी वहाँ पर निहित करनी होगी। अब यहाँ पर भाषा शैली ऐसे विषयों के लिए और महत्वपूर्ण हो जाती है जहाँ पर टेक्निकल शब्दों का इस्तेमाल होता है, जैसे कि अर्थव्यवस्था और भूगोल। भूगोल विषय पर जब आप जाते हैं तो वहाँ पर जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ पर बहुत सारे ऐसे शब्द दिखेंगे जो सिर्फ भूगोल विषय पर ही देखने को मिलते हैं, और उस शब्दों का अगर आप चयन अपने उत्तर पर करेंगे तो बेशक आपकी अच्छी छवि जांचकर्ता के सामने बनने वाली है। तीसरा यहाँ पर पिलर मैंने बताया था प्रेजेंटेशन। प्रेजेंटेशन का उद्देश्य जैसा मैंने आपको बताया था कि आप कितने बेहतर तरीके से अपनी क्रिएटिविटी के आधार पर अपने आंसर्स को एक अच्छे फ्रेम में ले आएं, जिसे बहुत आसानी से आपके कंटेंट को समझा जा सके, बहुत आसानी से उसमें जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड है वो भी देखा जा सके। तो चलिए इस तीन पिलर ऑफ आंसर राइटिंग के साथ हम इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन देखते हैं। और क्वेश्चन है विशेषताओं के बारे में, हिमालय की विशेषताएं क्या है, what are the features of Himalaya. देखिए जब इस क्वेश्चन को आपने पढ़ा तो इसमें लिखा हुआ है विशेषताएं, अर्थात बहुवचन का प्रयोग हुआ है यहाँ पर, प्लूरल टेंस आपको देखने को मिलेगा। अर्थात आपको वहां पर किसी एक विशेषता पर बात नहीं करनी है, आपको हिमालय की कई विशेषताओं के बारे में लिखना होगा। तो पहले तो आपके दिमाग में ये आ गया कि मुझे कई विशेषताओं के बारे में वहां पर डालना होगा। दूसरा अब आता है कि कंटेंट। कंटेंट पर जब आप पहुंचते हैं तो कि कंटेंट का चयन आप कैसे करेंगे, तो कंटेंट आप ऐसा देखेंगे कि जो हिमालय की विशेषताएं हैं और साथ ही साथ प्रायोरिटी के बेसिस पर, ये नहीं कि अगर आप हिमालय की विशेषताओं के बारे में अगर देख रहे हैं तो आप जो अल्प महत्वपूर्ण जो टॉपिक है या अल्प महत्वपूर्ण जो पॉइंट है उसे पहले लिख दें और जो ज़्यादा महत्वपूर्ण है उसे बाद में लिख दें। तो कंटेंट का चयन आपको पहले करना होगा कि विशेषताओं पर हिमालय की विशेषता क्या-क्या है। कई बार कई छात्र करते हैं कि विशेषताओं की जगह पर महत्वता हिमालय की डाल देते हैं या फिर उसकी और भी कई सारी जानकारी वहां पर लिख देते हैं। तो हमें विशेषताओं के बारे में ही वहां पर लिखना है, उसी पर फोकस करना है। अब यहाँ पर जो तीसरा पिलर है वो है प्रेजेंटेशन का। देखिए जब विशेषताएं पूछा गया है और उसे हम पैराग्राफ पे लिख देंगे तो कितनी विशेषताओं को यहाँ पर छात्र ने लिखा है ये जांच करता अगर खोजने जाएगा तो उसे समय लगेगा।
समय लगने के साथ साथ में हो सकता है कि उतनी रुचि उसकी ना बने जितना बनना चाहिए, तो हम विशेषताओं को यहाँ पर पॉइंट में लिख देंगे। जैसे ही हमने पॉइंट पर लिखा तो जितने पॉइंट्स हम लिखेंगे, जांचकर्ता के सामने सबसे पहले तो यही छवि बन जाती है कि इस व्यक्ति के पास में कम से कम 6-7 विशेषताओं के बारे में जानकारी थी। मतलब आपका ज्ञान का वहां पर आकलन जांचकर्ता कर लेगा बहुत आसानी से। साथ ही साथ जब मैंने भाषा शैली पर आपको कहा तो भाषा शैली पर टेक्निकल वर्ड्स आपके आने चाहिए, खासकर अगर आप भूगोल का उत्तर यहाँ पर लिख रहे हो तो। तो चलिए इन तीनों पिलर्स को हमने किस तरीके से यहाँ पर सार्थक किया है उस कीवर्ड्स के आधार पर देख लेते हैं। हमने यहाँ पर डाल दिया सबसे पहला पॉइंट विशेषताओं के तौर पर कि हिमालय पूरे विश्व की नवीनतम, उच्चतम और मोड़दार पर्वत का उदाहरण है, या फिर नवीनतम मोड़दार पर्वत का उदाहरण है। अब बात यह आती है कि ऐसा हमने क्यों कह दिया। देखिए, हिमालय की जो उत्पत्ति हुई वह कई विकास क्रम पर हुआ, कई फेसेस पर हुआ, और उन फेसेस को अगर आप समय अवधि के आधार पर देखेंगे, अगर जियोलॉजिकल टाइम स्केल के आधार पर अगर आप देखेंगे तो सेनोजोइक काल पर होता है, अर्थात 60 से 65 मिलियन वर्ष पूर्व की कहानी ये बनती है जो आपकी यहाँ पर क्वाटरनरी पीरियड तक आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप जियोलॉजिकल हिस्ट्री के आधार पर देखे जाए जो कि 4600 मिलियन ईयर अगो से शुरू हो चुका था, उसकी तुलना पर 65 मिलियन वर्ष पूर्व जो है वो काफ़ी यंगेस्ट है, काफ़ी नवीन काल के तौर पर देखा जाता है। इस समय हिमालय की यहाँ पर उत्पत्ति होती है, उसका विकास होता है, इसलिए हमने इसे यंगेस्ट कह दिया। साथ ही अब उच्चतम की जब बात होती है तो उच्चतम को आपको पता है कि हिमालय पर ही माउंट एवरेस्ट है, विश्व की सबसे उच्चतम चोटी, लगभग 8848 मीटर के आसपास इसकी ऊंचाई है। तो इस आधार पर हमने इसे उच्चतम कह दिया। देखिए, जब आप यहाँ पर नवीनतम बता रहे हैं तो आपको क्लियर होना चाहिए। आप शब्दों को यहाँ पर बढ़ा भी सकते हैं। नवीनतम कहने के बाद अगर आपके पास शब्द सीमा की यहाँ पर परमिशन है तो आप बता दें कि ये सेनोजोइक काल पर इसका उत्पत्ति हुआ, उसका विकास हुआ। जब उच्चतम आप कह रहे हैं तो उसके पीछे भी कारण के तौर पर आप बता सकते हैं कि क्यों आपने इसे यहाँ पर उच्चतम पर्वत श्रृंखला का उदाहरण कहा है। और उसके बाद आता है ये मोड़दार पर्वत। देखिए, भारतीय प्लेट जब यूरेशियन प्लेट से टकराती है तो बीच में रखी हुई टेथिस सागर, जो कि उथली और संकीर्ण जल सागर का भाग था, ये इसके इन दोनों प्लेट के टकराव से इस टेथिस सागर के तल का जो भाग था, जो, अ, सेडिमेंट्स थे, उनमें हम देखते हैं कि कंप्रेशन फोर्स लगता है, एक जियोसिंक्लाइन बनता है और यही जियोसिंक्लाइन आगे चलकर अपलिफ्ट होता है। और इसी के उत्थान का जब विभिन्न चरण पर हम विभिन्न काल पर जब अलग-अलग यहाँ पर समांतर फैली हुई पर्वतमालाएं देखते हैं तो हम उसे ही हिमालय पर्वत श्रृंखला कहते हैं। तो ये मोड़दार पर्वतों का उदाहरण इसलिए है क्योंकि यह दो अभिसारी प्लेटों के टकराव से इसका विकास हुआ है। अभिसारी प्लेट अर्थात कन्वर्जेंट प्लेट।
दूसरा, अगर आप विशेषता यहाँ पर बताते हैं तो अब उसकी आकृति पर आप इसे और बेहतर तरीके से रख सकते हैं। अगर आप विशेषता बताते बताते इसके सामने पर आधार भी बताते जाएं। जैसे कि दूसरी विशेषता आकृति के आधार पर है। आकृति कैसी, हिमालय दिखता कैसा है। अगर आप पूरे विश्व के मानचित्र पर अगर हिमालय को देखने जाएं तो उसकी आकृति किस प्रकार से दिखेगी, तो उसकी आकृति आपको कुछ इस प्रकार से दिखेगी। इसे धनुषाकार आकृति कहा जाता है। इंग्लिश में इसे आप कह सकते हैं आर्क्वेट शेप्ड कर्व। धनुषाकार आकृति के तौर पर दिखेगा, जिसका कन्वेक्स दक्षिण की तरफ होगा या फिर उत्तल जो होगा वो दक्षिण की ओर, दक्षिण की ओर अर्थात भारत की ओर। तो आप धनुषाकार तो कह दिए, लेकिन ये भी क्लियर करना होगा कि धनुषाकार ऐसा धनुष बन रहा है या ऐसा धनुष बन रहा है। तो इस तरीके का धनुष बन रहा है ये बताने के लिए आप बताएंगे कि इसका जो कन्वेक्स है वो साउथ की ओर होगा या दक्षिण की ओर होगा। और साथ ही साथ आप इस तरीके का एक मैप रिप्रेजेंटेशन भी कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, आप बहुत ज़्यादा वहाँ पर हिमालय के मैपिंग पर नहीं जाएंगे क्योंकि उसकी ज़रूरत नहीं है। मैपिंग जब भी आप करें तो ध्यान रखें कि उतनी ही मैपिंग करें जितना क्वेश्चन के आंसर्स को आप वहाँ पर इंडिकेट कर सकें, वहाँ पर पॉइंट कर सकें। जब आप ज़रूरत से ज़्यादा आप मैप बना देते हैं और इंडिकेट करने वाला पॉइंट बहुत कम होता है तो ऐसा प्रतीत होता है कि जो आपने मैप बनाया है वो अपने ज्ञान का प्रदर्शन कर रहे हैं, जो कि इस क्वेश्चन के आंसर पर ज़रूरत नहीं थी। तो आप ये ध्यान रखेंगे कि जब भी आप मैप रिप्रेजेंटेशन करेंगे तो सिर्फ उतना ही करेंगे जितना आप वहां पर इंडिकेट कर सकें। इंडिकेट करने के अलावा मैप रिप्रेजेंटेशन आपके समय का, शब्द का और आपके ज्ञान का, कौशल का, सबका बर्बादी वहां पर बन सकता है। चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं अगला। ये लंबाई चौड़ाई पर आधारित है। देखिए हमने यहाँ पर आकृति देख ली। आकृति देखने के बाद कि ये कहाँ तक फैली हुई है, इसकी लंबाई चौड़ाई पर बात करते हैं। देखिए विस्तार की जब आप बात करें तो विस्तार इसकी लंबाई चौड़ाई अर्थात किलोमीटर के आधार पर भी आप बता सकते हैं और साथ ही भौगोलिक स्थिति के आधार पर भी बता सकते हैं। जैसे अगर आप हिमालय के विस्तार पर बात करें तो भौगोलिक आधार पर आप कैसे बता सकते हैं कि यह पश्चिम में हिंदू कुश सुलेमान से लेकर पूर्व में म्यांमार के अराकान योमा पर्वत श्रृंखला तक इसका विस्तार देखने को मिलता है। इसके उत्तर पर हमें तिब्बत का पठार देखने को मिलेगा और दक्षिण में हमें गंगा का मैदान या प्रायद्वीपीय पठार भारत का देखने को मिलेगा। आप किलोमीटर के आधार पर अगर बताएं तो लंबाई इसकी 2400 किलोमीटर बनती है अगर आप पश्चिम से पूर्व की ओर जाते हैं तो। और अगर चौड़ाई की बात करते हैं तो पश्चिम की दिशा पर इसकी चौड़ाई ज़्यादा है 500 किलोमीटर और इसकी चौड़ाई कम हो जाती है पूर्व दिशा की ओर जाते समय। अब इसी पर आधारित हमारा एक और प्रश्न है और वह प्रश्न मात्र 30 शब्दों का था और प्रश्न ये था कि हिमालय का पश्चिम भाग पूर्वी भाग की तुलना पर अधिक विस्तृत क्यों है, अर्थात ये जो वेस्टर्न साइड है वो ईस्टर्न साइड के कंपैरिजन में ज़्यादा वाइड क्यों है। तो इस यहीं पर इस 30 वर्ड के क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं। क्यों है वाइडर? तो देखिए, जब यहाँ पर यूरेशियन प्लेट से इंडियन प्लेट टकराने के लिए पहुँच चुका था तो सबसे पहले जो भारतीय प्लेट का टकराव होता है वह इसका पश्चिमी हिस्सा होता है। यह पश्चिमी हिस्सा यूरेशियन प्लेट से पहले टकराएगा और बाद में यह पूर्वी हिस्सा जाकर टकराता है। तो जब पश्चिमी भाग टकरा जाएगा और पूर्वी भाग अभी टकराया नहीं है, तो पूर्वी भाग के टकराते समय तक, जब तक वो पूर्वी भाग टकरा नहीं जाता तब तक पश्चिमी भाग तिब्बतन प्लेट में या फिर आप कह सकते हैं यूरेशियन प्लेट में काफी अंदर तक धंस चुका था। तो इस आधार पर अगर आप देखें तो पश्चिमी भाग को यूरेशियन प्लेट में घुसने का बहुत लंबा समय मिला था, इसलिए इसकी जो चौड़ाई होती है पश्चिमी साइड में वो काफ़ी ज़्यादा होती है और पूर्वी साइड में हम देखते हैं कि इसकी चौड़ाई थोड़ी कम भी हो जाती है। ये सबसे महत्वपूर्ण कारण है। इसमें अन्य भी कारक अपनी भूमिका तय करते हैं और भूमिका ये हो जाती है कि जब आप शिवालिक देखेंगे, जो आउटर हिमालय का भाग बनता है, यह शिवालिक हिमालय की नदियों के द्वारा लाए गए जो निक्षेपण थे, जो डिपॉजिट्स थे, उनके अपलिफ्टमेंट के द्वारा होता है। अब चूँकि पश्चिमी भाग में हिमालय की नदियाँ जो थी वो ज़्यादा प्रभावी थी, ज़्यादा निक्षेपण करती हैं, तो शिवालिक का भी जो व्यापक स्तर देखने को मिलता है, जो वृहद रूप देखने को मिलता है, वो पश्चिमी साइड में ही देखने को मिलता है। पूर्वी साइड अगर आप जाते जाएँगे तो शिवालिक लगभग गायब सा प्रतीत होता है। तो इस आधार पर भी आप ये दूसरे कारण के आधार पर भी बता सकते हैं कि क्यों हिमालय का जो पश्चिम भाग है वो पूर्वी भाग की तुलना से अधिक चौड़ा है, अधिक विस्तृत है। ये दो कारण के आधार पर आप इस 30 वर्ड को कंप्लीट कर सकते हैं हमारे उस क्वेश्चन के आंसर के रूप में। चलिए अब उसके बाद आते हैं हम, विस्तार हो चुका हमारा एक आधार कंप्लीट। अब आते हैं हम अपवाह तंत्र या फिर ड्रेनेज सिस्टम पर, अर्थात नदियों से संबंधित कुछ बात होने वाली है। तो हमने यहाँ पर विशेषताओं के तौर पर सबसे पहले रखा हुआ है पूर्ववर्ती और एक रखा हुआ है सदानीरा नदियां। पूर्ववर्ती अर्थात एंटीसीडेंट रिवर सिस्टम, इसका क्या अर्थ है? ऐसी नदियाँ जो भूभाग के बनने से पूर्व उसी मार्ग पर बहती थी जिस मार्ग पर आज भी बह रही हैं, अर्थात भूभाग में परिवर्तन होने के कारण उन्होंने अपने मार्ग में परिवर्तन नहीं किया है। पूर्ववर्ती, पूर्व से भी आप समझ रहे होंगे कि पहले ही बहने वाली नदियाँ। अब हिमालय के बारे में आप जानते हैं कि ये यंगेस्ट माउंटेन है। यंगेस्ट माउंटेन नवीनतम पर्वत होने का मतलब यह है कि इसकी जो परत है, इसके जो चट्टान है, अभी मैच्योर नहीं हुए हैं, अभी ठोस नहीं हुए हैं। अर्थात इरोजन के जो डिफरेंट एजेंट होंगे, पवन होंगे, नदियां होंगी या फिर जल का पानी होगा, इन डिफरेंट एजेंट्स के द्वारा इन चट्टानों को तोड़ा जा सकता है और इस टूटे हुए चट्टानों, इन टूटे हुए कणों को अपने साथ वो लेकर आगे ट्रांसपोर्टेशन भी कर सकते हैं। और जब इन एजेंट्स के पास में पावर नहीं होगा उन्हें आगे कैरी करने के लिए, तो उन्हें छोड़ देंगे, तो उसे हम डिपोजिशन कहते हैं। तो पूर्ववर्ती नदियां आपकी इसी प्रकार की एक नदी का उदाहरण बनता है कि जब हिमालय ऊपर उठ रहा था तो यहाँ पर बहने वाली नदियाँ, हिमालय की जो नदियाँ, उनके पास में काफ़ी ज़्यादा बल थे। बल इसलिए था क्योंकि वह सदा नीरा नदियाँ थीं, मतलब कि उसमें पानी का जो वॉल्यूम है काफ़ी ज़्यादा था, क्योंकि इनके पास मानसून के समय भी वहाँ पर बारिश में पानी मिलता है और जब मानसून नहीं होता तो हिम के पिघलने से भी उसमें पर्याप्त जल मात्रा पहुँच जाती है। तो जल मात्रा बहुत ज़्यादा थी और साथ ही साथ ये यंग माउंटेन था, अर्थात ये जो मात्रा, ये जो अधिक मात्रा वाला पानी है नदियों का, वो इसे आसानी से तोड़ सकता है और इरोड कर सकता है। तो जितनी गति से अपलिफ्टमेंट हो रहा था उससे तेज गति से नदियां वहां पर इरोजन कर रही थी, जिस कारण से नदियों को अपने मार्ग में परिवर्तन करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। यह है एंटीसीडेंट रिवर सिस्टम कहने का तात्पर्य। देखिए, हम साथ ही साथ कंटेंट के साथ ही साथ उस टेक्निकल शब्दों का भी प्रयोग कर रहे हैं जिसके उपयोग से आपके उत्तर काफी बेहतर दिखने लगेंगे जांचकर्ता के सामने। चलिए आगे आते हैं सदा नीरा नदियाँ। सदा नीरा नदियाँ अर्थात पेरेनियल रिवर। पेरेनियल रिवर या सदा नीरा आप नाम से ही समझ रहे होंगे, नीर अर्थात पानी, सदा मतलब हमेशा, हमेशा जिन नदियों में पानी रहे। उसके पीछे कारण मैंने आपको बता दिया कि यहाँ की जो नदियाँ हैं वो मानसून से भी जल प्राप्त करती हैं और जब मानसून नहीं होता तो हिम के पिघलनों से वहाँ पर जल पहुँच जाता है, इसलिए बारह महीना इसमें पानी देखने को मिलेगा, हमेशा इसमें पानी होगा। चलिए अब हम आते हैं एक और विशेषता पर, और यह है सिंटेक्सियल बैंड। अब ये सिंटेक्सियल बैंड का अर्थ क्या है, तो अगर आप हिमालय को देखें, हिमालय के विस्तार को देखें तो पश्चिम और पूर्व दिशा के दोनों ही छोर पर जो हिमालय का ये भाग है वो अचानक से साउथवर्ड बैंड आपको देखने को मिलेगा। यही साउथवर्ड बैंड जो पूर्वी साइड में दिखता है वो हमारा उत्तर पूर्वी पहाड़ियों का भाग बनता है, नॉर्थ ईस्टर्न माउंटेन बनता है। इसे सिंटेक्सियल बैंड कह दिया जाता है, हिमालय का एक फीचर। अब हम बात करते हैं ढाल पर, स्लोप्स। अगर आप हिमालय को देखें तो हिमालय का जो उत्तर वाला भाग है, अर्थात वो वाला भाग जो तिब्बत के साइड देखने को मिलता है, तो वहां पर ढाल हिमालय का मंद है, अर्थात जेंटल स्लोप है। लेकिन अगर आप हिमालय का दक्षिण वाला भाग देखते हैं, अर्थात सदर्न या इंडियन साइड में, तो यहाँ पर जो स्लोप है, जो ढाल है, वो तीव्र है। अब इसके पीछे कारण यह है कि जब यूरेशियन प्लेट से इंडियन प्लेट टकराता है तो जो एक्टिव प्लेट उस समय था वो इंडियन प्लेट था, और इंडियन प्लेट जब यूरेशियन प्लेट से टकराता है तो इंडियन प्लेट के तरफ से फोर्स लगता है और कुछ इस तरीके की आकृति होती है। इस साइड से लगने के, इस साइड से फोर्स लगने के कारण यहाँ पर ढाल थोड़ा सा हमें स्टीप दिखता है, तीव्र दिखता है, लेकिन यहाँ पर एक रुकावट मिल जाता है यूरेशियन प्लेट का उत्तर साइड में, और वहाँ पर वो स्टीप स्लोप ना होकर एक जेंटल स्लोप बन जाता है। तो ये आप यहाँ पर ढाल के बारे में बता सकते हैं कि उत्तर की ओर मंद ढाल है और दक्षिण की ओर तीव्र ढाल देखने को मिलता है हिमालय की अगर ढाल के बारे में बात करें तो। ये हो गया इसका मुख्य रूप से विशेषता। आप इसके अलावा अगर शब्द सीमा आपको परमिट करती है तो आप और भी जानकारी डाल सकते हैं। आप वहां पर वनस्पति के बारे में डाल सकते हैं, आप चट्टानों के बारे में डाल सकते हैं, आप विस्तार के बारे में, जैसे मैंने आपको बताया कि आप हिंदू कुश, सुलेमान और अराकान योमा पर्वत श्रृंखलाओं के बारे में भी जानकारी वहां पर डाल सकते हैं। तो इस एक क्वेश्चन पर ही हम बहुत ज़्यादा डिस्कशन कर चुके हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट था। यहाँ पर हमने एक और क्वेश्चन के बारे में देख लिया कि पश्चिमी साइड पूर्वी साइड से ज़्यादा चौड़ा क्यों बन जाता है। अब हम दूसरे प्रश्न पर चर्चा करते हैं और यह प्रश्न है कि हिमालय एक पर्वत नहीं अपितु समांतर फैली हुई पर्वतमालाओं की एक श्रेणी है। तो कहने का अर्थ यह है कि इस प्रश्न पर आपसे कुछ पुष्टि करने को कहा जा रहा है, आपको उससे अपेक्षा की जा रही है कि आप इस जो स्टेटमेंट है, जो वाक्य है, उसके, उसको सत्य साबित करने के लिए आप वहां पर कुछ अपने विचार रखेंगे। तो आपको बताना ये है, ये पुष्टिकरण करना है कि हिमालय जो है कोई एक पर्वत नहीं है, बल्कि एक पैरेलल, मतलब एक दूसरे के समांतर फैली हुई पर्वतमालाओं की ये पूरी एक श्रृंखला है। अब इसे आप कैसे लिखेंगे, देखिए इस प्रश्न पर अगर आप थोड़ा और डीप जाएं और सोचें तो सीधे तौर पर इस पर आपको कंटेंट वही लिखना है जो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हिमालय का उत्तर से दक्षिण विस्तार के बारे में आप बताएं। आपको बस यहाँ पर जो चेंज करना है वो कुछ हिमालय की उत्पत्ति के बारे में ही वहाँ पर लिखना होगा। आपको बताना होगा कि हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई और कैसे फिर ये समांतर फैली हुई श्रेणियाँ बन जाती है। इसे आप लिखें और किस आधार पर, तो जियोलॉजिकल टाइम स्केल में जो ये हिमालय का अपलिफ्टमेंट, उसकी ओरिजिन और उसका जो डेवलपमेंट हुआ है उसके आधार पर अगर आप लिखेंगे तो अपने बात को बहुत अच्छे से वहाँ पर रख पाएंगे और ये बता पाएंगे कि क्यों हिमालय को एक पैरेलल सीरीज माउंटेन कहा जाता है। तो आप इसमें जब शुरुआत करेंगे तो दो तीन लाइन का आप स्टेटमेंट कर दें। सामान्य रूप से ये जो प्रश्न है वो बड़े उत्तरों वाले या बड़े प्रश्नों के श्रेणी पर ही आता है। तो दो तीन प्र-, लाइन पर आप यहाँ पर बता दें कि सेनोजोइक काल पर जो टर्शरी युग था, सेनोजोइक महाकल्प के टर्शरी युग पर यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट के टकराने से जो संपीड़न बल हुआ लगा, उस संपीड़न बल के कारण एक वलन की प्रक्रिया हुई, एक फोल्डिंग हुई और जो इन दोनों ही प्लेटों के बीचों में एक टेथिस सागर बह रहा था, उसका जो सेडिमेंटेशन था, उसके जो अवसाद थे, जब उन पर यह कंप्रेशन फोर्स लगता है तो यही एक फोल्डेड माउंटेन के रूप में हमको दिखता है, वलित पर्वत के रूप में दिखता है। अब ये जो वलन की प्रक्रिया से माउंटेन बने, ये अलग-अलग समय काल पर अलग-अलग यहाँ पर सीरीज बनते जाते हैं और उसे ही हमको यहाँ पर बताना होगा। तो सबसे पहले तो आप एक दो तीन लाइन पर ये बता दें कि कैसे हिमालय की उत्पत्ति हुई। वही संपीड़न बल, वही भूसन्नति, वही वहाँ पर वलन की प्रक्रिया, ऐसे कुछ शब्दों का वहाँ पर चयन जरूर करें। उसके बाद बताएं कि हिमालय का विकास तीन विभिन्न चरणों पर होता है, इनटू थ्री डिफरेंट फेसेस। अब वो आप यहाँ पर बता दें। सबसे पहले तो जो आप सेनोजोइक महाकल्प के ये कुछ युग हैं, ये टर्शरी युग के आगे जब आएंगे तो उसके अंदर के ये अलग-अलग टाइम पीरियड है। सबसे पहले पेलियोसीन और इयोसीन, इस टाइम पीरियड पर अगर आप देखें तो हमारा ये ट्रांस हिमालय और I T S Z बनता हुआ दिखता है। तो आप बताएंगे ये कि पेलियोसीन और आपका इयोसीन टाइम पीरियड पर हमें ट्रांस हिमालय से लेकर I T S Z अर्थात इंडो सेंपो सचर जोन यहाँ तक कि यहाँ हमें उत्पत्ति या विकास देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद जब आगे हम बढ़ते हैं तो ओलिगोसीन टाइम पीरियड पर ग्रेटर हिमालय बनता है। ग्रेटर हिमालय से लेकर एमसीटी तक का जो विकास होता है वो इस टाइम पीरियड पर आपको दिखेगा। अब देखिए यहीं से आप समझ पा रहे होंगे कि ट्रांस हिमालय के पैरेलल पर हमें बृहद हिमालय और ठीक ऐसे ही लघु हिमालय, शिवालिक, ऐसे हमको एक पैरेलल माउंटेन दिख रहा होगा। हम इसको क्रॉस सेक्शन के तौर पर यहाँ पर बनाए हैं। अब यहाँ पर जब आप ग्रेटर हिमालय के बारे में बता दें कि ग्रेटर हिमालय और एमसीटी का फॉर्मेशन होता है, तब कुछ आप यहाँ पर कंटेंट ग्रेटर हिमालय के बारे में डाल दें। आप बताएं कि ओलिगोसीन टाइम पीरियड पर बृहद हिमालय का निर्माण होता है और I T S Z तक एमसीटी या मेन सेंट्रल थ्रस्ट तक हमको देखने को मिलता है। और एक निरंतर सबसे उच्चतम और हिमालय का उत्तरी भाग बनता है जिसे हम कहते हैं ग्रेटर हिमालय। अब ये निरंतर क्यों कहा गया? क्योंकि जब आप ग्रेटर हिमालय को देखेंगे जिसका विस्तार नंगा पर्वत से नामचा बारवा तक हमें देखने को मिलता है, तो इस पश्चिम से पूर्व तक के विस्तार पर हमें कहीं पर भी माउंटेन्स के यहाँ पर गैपिंग नहीं दिखती। नंगा पर्वत से नंदा देवी, फिर धौलागिरी, मंसालू मकालू, माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, आपका पूरा ये अरुणाचल के नामचा पर्वत तक एक कंटिन्यूअस माउंटेन आपको देखने को मिलता है। इसलिए हमने इसे ये क्या कहा है, निरंतर पर्वत श्रृंखला या फिर कंटिन्यूअस माउंटेन सीरीज।
उच्चतम कहने का अर्थ यह है कि सबसे हाईएस्ट माउंट एवरेस्ट आपको ग्रेटर हिमालय पर ही दिखेगा और जो हिमालय का यहाँ पर विस्तार है उसका सबसे उत्तरी भाग भी यही होगा। फिर उसके बाद जब आप दूसरे फेज पर आते हैं, सेकंड फेज पर जब आप आएंगे तो सेकंड फेज पर आप बताएंगे कि मायोसिन टाइम पीरियड, जिसका टाइम पीरियड 24 मिलियन वर्ष पूर्व था, इस समय लघु हिमालय के साथ साथ एमबीएफ अर्थात मेन बाउंड्री फॉल्ट तक हमें बनता हुआ दिखता है। कुछ यहाँ पर आप कंटेंट डाल दें कि लघु हिमालय अर्थात कैसा आपको हिमालय बनता हुआ दिखेगा, विच्छेदित। जिस प्रकार से हमें ग्रेटर हिमालय कंटिन्यूअस या निरंतर दिखता है, हमें लेसर हिमालय विच्छेदित दिखता है। अर्थात अगर आप जब देखेंगे भारत के मैप में तो आपको पीर पंजल, धौलाधार ऐसे आपको एक दूसरे से अलग माउंटेन पीक्स आपको दिखेंगे, माउंटेन रेंज आपको दिखेंगे और ये इसे डिसकंटिन्यूअस होने को यहाँ पर फीचर्स बताते हैं। डिसकंटिन्यूअस क्यों होता है? तो इसलिए क्योंकि जब लघु हिमालय का उत्थान हो रहा था तो प्रायद्वीपीय भारत की ओर से कुछ यहाँ पर बड़े-बड़े भू आकृतियां थे जिसे हम अरावली, सतपुड़ा, विंध्यन के नाम से जानते हैं और उत्तर पर हमें ग्रेटर हिमालय बना हुआ दिख रहा था और दोनों ही दिशाओं से यहाँ पर इसे फोर्स लग रहा था और ये इर्रेगुलर एंडोजेनिक फोर्सेस के कारण, अर्थात जब जिगजैग मोशन पर फोर्स लगा उस, अ, लेसर हिमालय वाले पार्ट पर, तो जो माउंटेन रेंज थे वो ब्रेक हो गए और ब्रेक होने के बाद हमें ये विच्छेदित या फिर डिसकंटिन्यूअस माउंटेन रेंज हमको देखने को मिलता है। जब आप थर्ड फेज पर जाएंगे तो थर्ड फेज पर आप बताएंगे कि प्लायोसिन, जिसका टाइम पीरियड 5 मिलियन वर्ष पूर्व था, यहां पर शिवालिक से लेकर हिमालयन फ्रंटल फॉल्ट तक आपको बनता हुआ दिखता है, अर्थात ये शिवालिक से एच एफ एफ तक का निर्माण होता हुआ दिखता है। शिवालिक के आप बारे में आप बता देंगे कि ये क्या है, ये कैसे बना, तो ये upliftment of deposition brought by Himalayan rivers, अर्थात जो हिमालय की जो नदियां थे जो निक्षेपण लेकर आई थी उनके उत्थान के कारण ये शिवालिक बनता हुआ दिखता है। यही 30 वर्ड पर एक और क्वेश्चन Discussion Community पर आपने देखा होगा कि शिवालिक की उत्पत्ति के पीछे का कारण क्या है, तो वो कारण मैंने आपको बता दिया और आप इन शब्दों का चयन बिल्कुल करेंगे कि upliftment of deposition brought by Himalayan river, वहां से शिवालिक बनता हुआ दिखता है। इस तरीके से आप इसे लिखेंगे, इस तरीके से आप इसका रिप्रेजेंटेशन कर देंगे और इसके बाद आप कह देंगे कि चूंकि हिमालय अलग-अलग समय काल पर बनता हुआ दिखता है, उसका विकास जो है वो अलग-अलग चरणों पर अलग-अलग फेसेस पर होता है, इसलिए हमें वह एक समांतर फैली हुई पर्वत श्रृंखला के रूप में दिखता है। इस प्रकार से आप अपने उत्तर को यहाँ पर समाप्त करेंगे। चलिए अब हम आते हैं अगले उत्तर पर। अगला प्रश्न आधारित है हिमालय के महत्वता पर, इंपॉर्टेंस पर, कि हिमालय का इंपॉर्टेंस क्या है और ख़ासकर हमारे लिए। तो चलिए इसे हम फिर उसी कंटेंट, लैंग्वेज और प्रेजेंटेशन वाले पिलर्स पर सजा कर रखते हैं।
तो जब इंपॉर्टेंस पर बात हो तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट जो इंपॉर्टेंस हिमालय का बनता है वो बन जाता है भारत पर हिमालय के कारण जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो सबसे पहला तो ये है कि हिमालय के कारण मानसून की उत्पत्ति पर बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है हिमालय की मानसून की उत्पत्ति पर। ऑनसेट ऑफ मानसून कैसे? देखिए, अगर हिमालय बनता नहीं तो तिब्बत का पठार भी नहीं बनता, क्योंकि जब दोनों प्लेट टकराई तो जैसा यहाँ पर हिमालय बनता हुआ दिखता है वैसे उत्तरी भाग पर या फिर यूरेशियन प्लेट पर हमें तिब्बत का पठार बनता हुआ दिखता है। तिब्बत का पठार जो है उसकी ऊंचाई एक अपने आसपास के जो निकटवर्ती क्षेत्र हैं उनकी तुलना पर ज़्यादा है। ज़्यादा हो जाने के कारण जब इसमें सूर्य तापन होगा, इंसोलेशन होगा, तो आसपास के क्षेत्रों से ये दो से तीन डिग्री सेल्सियस अधिक गर्म हो जाएगा। अधिक गर्म हो जाने के कारण यहाँ पर निम्न वायु दाब का निर्माण होगा और वो पर्याप्त निम्न वायु दाब बन जाएगा, जिस कारण से उच्च वायु दाब अर्थात जो हिंद महासागर की जो पवनें हैं ग्रीष्म ऋतु पर, ये चली आएंगी कहाँ पर, भारत की ओर, क्योंकि इसे इस प्रेशर ग्रेडियंट को मेंटेन करना है। और जो पवनें होती हैं वो उच्च वायु दाब से निम्न वायु दाब की ओर प्रभावित होती हैं। ये सारी जो कहानी मैं कह रहा हूँ, जैसा आप कह रहे हैं ऑनसेट ऑफ मानसून, अर्थात उस समय की बात हो रही है जब सूर्य उत्तरायण की दिशा पर है, उत्तरायण पर है, या फिर भारत पर है, कर्क रेखा के ऊपर यहाँ पर बना हुआ है। तो इस समय तिब्बत का पठार जो है वो तुलनात्मक रूप से अधिक गर्म हो जाता है, निम्न वायु दाब बनता है और एक अच्छी मात्रा पर पवनें जो होती है वो हिंद महासागर से भारत की ओर प्रवाहित होती हैं और अपने मार्ग पर आर्द्र ग्रहण करके भारत में इतने व्यापक स्तर पर वर्षा कराती है, जिसे हम मानसून कहते हैं। तो इसलिए आप यहाँ पर बता सकते हैं ऑनसेट ऑफ मानसून और उसमें तिब्बत का पठार की भूमिका बता सकते हैं, जो अप्रत्यक्ष तौर पर हिमालय के कारण ही बनता है। दूसरा, आप यहाँ पर अब कहानी बता सकते हैं जब हिमालय की डेवलपमेंट पर आप जाएंगे, विकास पर। देखिए, जेट स्ट्रीम भारतीय मानसून पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट है और उसका भी इम्पैक्ट पड़ता है। जेट स्ट्रीम के बारे में हम और भी ज़्यादा डिटेल देखेंगे जब हम ज्योग्राफी के क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे क्लाइमेट पर, लेकिन ये भौतिक भाग है, भौतिक विभाजन है। और जैसा मैंने आपको कहा था कि हिमालय बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये भौतिक विभाजन के साथ साथ भारत के या फिर भूगोल के कई सारे पैमानों को भी ये जाकर प्रभावित करता है। अब यहाँ पर वही किया जा रहा है हिमालय के द्वारा, जलवायु पर अपनी भूमिका यहाँ पर दर्ज करवाई जा रही है हिमालय के द्वारा। तो हम बात करते हैं पश्चिमी विक्षोभ की। जेट स्ट्रीम ऊपरी वायुमंडल पर प्रभावित होने वाले एक एयर बैंड है और जब यह हिमालय के पास से गुजरता है, सामान्य रूप से आप इसे दिसंबर जनवरी का आसपास का समय कह सकते हैं। तो जब हिमालय के ऊपर से ये गुजरता है तो यह जेट स्ट्रीम दो शाखाओं में विभाजित हो जाता है। जो दक्षिण शाखा है, हिमालय के दक्षिण से जो होने वाली शाखा है, दक्षिण से गुजरने वाली शाखा, या भूमध्य सागर से आर्द्र ग्रहण करती है और भारत के उत्तरी भाग पर अर्थात या फिर आप उत्तर पश्चिम भाग पर या फिर दिल्ली पंजाब राज्यों की बात आप कर सकते हैं, यहाँ पर शीत ऋतु में वर्षा कराता है और यह जो वर्षा का पानी है वहाँ के रबी फसलों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। तो यह पश्चिमी विक्षोभ जो भारत में देखने को मिलता है उसमें भी हिमालय की यहाँ पर महत्वपूर्ण भूमिका बनती है। चलिए अब डेवलपमेंट पर बात करते हैं और वह है पर्वतकृत वर्षा या फिर ओरोग्राफिक रेनफॉल। अब ये किस प्रकार की वर्षा होती है? तो देखिए, जब पवनें प्रभावित हो रही होती हैं और उसके मार्ग पर एक प्राकृतिक रुकावट के तौर पर जब पर्वत दिख जाते हैं तो यह पवनें उनसे टकराकर ऊपर की ओर उठती है। जब ऊपर की ओर उठती हैं तो एक टाइम पीरियड के बाद वो सेचुरेट होती हैं और जितना यहाँ पर मॉइस्चर कैरी किए होते हैं, आर्द्र ग्रहण किए होते हैं, उन्हें छोड़ देती है और छोड़ दी जाती है मतलब वर्षा होती है। तो अर्थात पर्वत के किसी भूमिका के द्वारा ये वर्षा हो रही है, इसलिए हम इसे ओरोग्राफिक या पर्वतकृत वर्षा कहते हैं। अब ये हिमालय का किस तरीके से भूमिका है तो वो भी समझ लेते हैं। देखिए, जब मानसून आता है तो वह दो शाखाओं में विभाजित हो जाता है, एक अरब सागर और दूसरा बंगाल की खाड़ी शाखा पर। अरब सागर शाखा पर अगर आप उसका उत्तरी भाग देखें, अर्थात राजस्थान वाले भाग पर देखें, तो वह राजस्थान वाले भाग से प्रभावित होते हुए यहाँ हिमालय के दक्षिण पर पहुंच जाता है। हिमालय के तलहटी पर, फुटहिल्स पर यह पवनें पहुंच जाती हैं। राजस्थान के आसपास में या फिर इन क्षेत्रों पर इसे रुकावट नहीं मिलता, क्योंकि अरावली की अगर आप बात करें तो ये इसके समांतर होके ये मानसूनी पवनें बह जाती हैं और जाकर हिमालय से टकराती हैं। हिमालय इन पवनों को रोक देता है और इस कारण से यहाँ पर पर्वतकृत वर्षा होती है। ठीक उसी कारण से आप ये भी देख सकते हैं कि जब ये पवनें हिमालय को पार कर जाती हैं या फिर जब आप पवनों की वर्षा की बात कहें तो जो हिमालय का उत्तर वाला भाग होगा वहां पर वर्षा नहीं होती, वहां पर मरुस्थल दिखता है। आप चाइना के गोबी डेजर्ट को इस हिमालय के रेन शेडो एरिया के होने के कारण एक डेजर्ट फॉर्मेशन हो रहा है, ऐसा भी आप कह सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ओरोग्राफिक रेनफॉल भी हिमालय के द्वारा देख रहे हैं, ये भी इसकी इंपॉर्टेंस है। अब बात करते हैं it prevents cold Siberian wind, अर्थात ये शीत लहरों को रोकता है। इसी स्टेटमेंट पर या इसी पॉइंट पर एक स्टेटमेंट ये कहा जाता है कि अगर हिमालय नहीं होता तो भारत एक मरुस्थल की तरह होता। देखिए, जब आप भारत की स्थिति को देखते हैं, अगर उसकी अक्षांशीय स्थिति को आप देखें तो कर्क रेखा इसके मध्य से गुजरती है। कर्क रेखा के दक्षिण वाला जो भाग होगा वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र पर आता हुआ दिखता है और जब इसका उत्तरी वाला भाग देखेंगे तो वो मिड लैटिट्यूड पर आपको उपोष्ण क्षेत्र पर देखने को मिलता है। उपोष्ण क्षेत्र पर सामान्य रूप से वर्षा नहीं होती क्योंकि यहाँ पर तापमान कम हो जाती है, यहाँ पर तापमान उतनी नहीं होती कि अधिक वर्षा का कारक बन सके।
अब जब इस तरीके से आप देख रहे हैं कि नॉर्मल फीचर होता है, लेकिन भारत में हम ये नॉर्मल फीचर नहीं देखते क्योंकि उसके पीछे कारण बन जाता है हिमालय। जब सूर्य दक्षिणायन की ओर होगा, अर्थात कर्क रेखा से जब वो दक्षिण की ओर मकर रेखा की ओर प्रभावित हो चुका रहेगा, तो हिमालय के ऊपर बहने वाली जो पवनें हैं, जो साइबेरिया में बह रही हैं, जो ठंडी पवनें हैं, वह प्रभावित होकर भारत की ओर प्रवेश करने का प्रयास करेंगी, जो सामान्य रूप से अन्य उपोष्ण क्षेत्रों पर होता है। लेकिन जब ये भारत में प्रवेश करने का प्रयास करेंगी तो हिमालय एक प्राकृतिक, एक नेचुरल बैरियर के तौर पर वहां पर खड़ा हुआ दिखेगा और इन ठंडी पवनों को रोक देगा। अगर हिमालय नहीं होता तो ये ठंडी पवनें भारत में प्रवेश कर जाती और ठंडी पवनों के आ जाने से यहाँ का जो दाब है ये उच्च वायु दाब के रूप में परिवर्तित हो जाता और यहाँ पर वर्षा नहीं हो पाती। तो इस कारण से ये कहा जाता है कि अगर हिमालय नहीं होता तो भारत एक मरुस्थल हो सकता था। तो आप यह जरूर बताएं कि हिमालय साइबेरिया से आने वाली शीत लहरों को रोक देता है और उपोष्ण क्षेत्र में होने के बावजूद भारत उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु का अनुभव कर रहा होता है। चलिए, ये तो हो गया क्लाइमेट पर इंपॉर्टेंस। अब हम बात करते हैं नदियों से संबंधित। जैसा मैंने आपको बताया था कि हिमालय में बहने वाली नदियों के पास में जल मात्रा अधिक होती है, क्योंकि इसमें मानसून से आने वाली पानी भी मिल जाते हैं और साथ ही साथ हिम के पिघलने से भी वहाँ पर जल मात्रा बढ़ जाती है। ये हो गया इसका सबसे पहला फीचर, जल मात्रा का अधिक होना। अब इस अधिक जल मात्रा वाली नदियों के पास में बल भी बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि अभी पिछले क्वेश्चन पर मैंने आपको बताया था कि जब हिमालय के ढाल के बारे में आप देखेंगे तो दक्षिणी ढाल अधिक तीव्र हो जाता है। अधिक तीव्र हो जाने के कारण यह अधिक जल मात्रा पानी काफ़ी तेज़ी से बहता है और जब ये दोनों ही चीज़ें आपको देखने को मिलेगी कि जल मात्रा बहुत ज़्यादा है, ढाल वहाँ पर दक्षिण की ओर तीव्र है और साथ ही साथ आप यह देखते हैं कि हिमालय नवीनतम पर्वत है, अर्थात इसे आसानी से तोड़ा जा सकता है। इन तीनों चीज़ों के आप एक रिजल्ट के तौर पर देख सकते हैं गंगा के मैदान का फॉर्मेशन होना। इसके पीछे एक स्टेटमेंट ये कह दिया जाता है कि गंगा का मैदान हिमालय का वरदान है। अगर हिमालय होता नहीं तो वहाँ पर बहने वाली नदियाँ नहीं होती, उनके पास उतनी जल मात्रा नहीं होती। हिमालय नहीं होता अर्थात नवीन इसकी जो प्रवृत्ति है वो नवीनतम प्रवृत्ति पर नहीं होती, तो ये इसके कण टूटते नहीं, टूटते नहीं तो ये इरोडेड मटेरियल आकर एक निक्षेपण नहीं देखने को मिलता, डिपोजिशन नहीं देखने को मिलता। और हिमालय के द्वारा जो ये एक समतल भूमि का निर्माण कर दिया गया गंगा का मैदान, वो भी देखने को नहीं मिलता। तो आप ये बताएं कि गंगा का मैदान हिमालय का वरदान है। साथ ही साथ जब जल मात्रा अधिक होगी तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी की भी पोटेंशियलिटी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होगी। ये बहुत इंपॉर्टेंस हिमालय के देखने को मिलते हैं, इसलिए हम इसे ऊपर के पॉइंट्स पर रखेंगे। अन्य यहाँ पर इंपॉर्टेंस की अगर आप बात करें तो हिमालय हमारे स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हिमालय पर आप देखते हैं कि हिमालय पर हमारे अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं भी हैं।
और ये हमारे लिए कितना एक डिफेंस के फॉर्म पर, एक रक्षा के लिए कितना महत्वपूर्ण है हिमालय, ये आप लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है। हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे इन्वेजन हिमालय के द्वारा नहीं संभव हो पाए। जैसे कि अगर आप उदाहरण पर मंगोल इन्वेजन की बात करें, मंगोलों ने भारत पर आक्रमण नहीं किया क्योंकि हिमालय एक रास्ते पर एक बहुत ही बड़ा पर्वत श्रृंखला था और इसे भेद कर भारत में आकर अटैक कर देना ये उनके लिए बहुत ही कठिन था। आप रिलीजियस इंपॉर्टेंस भी कह सकते हैं, चाहे वैष्णो देवी मंदिर जाना हो, चाहे कैलाश मानसरोवर हो, हिमालय की इंपॉर्टेंस वहाँ पर देखने को मिलती है। साथ ही आप नदियों के बारे में भी कह सकते हैं कि भारत की बहुत विशाल विशाल नदियाँ जैसे गंगा या फिर सिंधु नदी, ये सारी नदी का जो उद्गम होता है वो हिमालय से ही होता है। ये सारे इंपॉर्टेंस उसके बन जाते हैं हिमालय के, इतने कंटेंट पर्याप्त है आपको अच्छे मार्क्स स्कोर कराने के लिए। तो चलिए अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन पर। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर और यह प्रश्न आधारित है पश्चिमी हिमालय और पूर्वी हिमालय के मध्य अंतर पर। अंतर के लिए मैंने आपको तरीका बताया कि आप कॉलम वाइज करेंगे और अंतर के यहाँ पर आधार लिख देंगे और इस आधार के अनुसार ही आप यहाँ पर अंतर लिखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं पश्चिमी हिमालय और पूर्वी हिमालय के मध्य अंतर। तो सबसे पहले तो अगर आप विस्तार की बात करें तो पश्चिमी हिमालय के अंदर कश्मीर हिमालय और कुमाऊं हिमालय क्षेत्र, अर्थात अगर नदी के आधार पर आप कहें तो सिंधु नदी से लेकर यह काली नदी तक आपको विस्तृत होता हुआ दिखेगा पश्चिमी हिमालय। लेकिन जब पूर्वी हिमालय की आप बात करेंगे तो काली नदी से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी तक विस्तार आपको देखने को मिलेगा पूर्वी हिमालय का। आप ये भी कह सकते हैं कि नेपाल हिमालय और आपका आसाम हिमालय यह पूर्वी हिमालय का भाग बनते हैं। अब बात करते हैं हम हाइट की। हाइट के बारे में अगर आप देखें तो पश्चिमी हिमालय पर अगर आप देखें तो जो नंगा पर्वत जो सबसे पश्चिम वाला भाग आपको देखने को मिलेगा, इस भाग की अगर आप बात करेंगे तो यह लगभग आपको 8116 मीटर की ऊंचाई पर देखने को मिलेगा। जब आप पूर्व की ओर बढ़ेंगे, अर्थात जब आप नंदा देवी तक पहुंचेंगे, तब ये आपको 7800 के करीब कुछ आपको ये देखने को मिलेगा। लेकिन जब आप ईस्टर्न हिमालय पर जाएंगे तो ईस्टर्न हिमालय का जो पश्चिमी भाग होगा यहीं पर आपको नेपाल पर स्थित माउंट एवरेस्ट और कंचनजंगा दिखेगा जो कि कब से सबसे ज़्यादा ऊंचा है, और उसके बाद आपको नामचा बारवा दिखेगा, अर्थात यहाँ पर ऊंचाई कम देखने को मिलेगी। कई जगहों पर आप ऐसा भी देखते होंगे कि पश्चिमी हिमालय का हाइट कम है और पूर्वी हिमालय का हाइट ज़्यादा है। तो आप इसे अगर और डीपली अगर देखते हैं तो हमें ये विसंगति देखने को मिलती है कि पश्चिमी भाग में जब आप जाएंगे तो पश्चिमी और पूर्वी भाग को अलग से देखें, और जब पूर्वी हिमालय पर जाएंगे तो पूर्वी हिमालय का पश्चिमी भाग और पूर्वी भाग अलग से वहाँ पर जरूर बता दें।
अब विस्तार पर ही आप एक चीज़ और भी आपको पता होगा कि अगर आप वेस्टर्न हिमालय पर जाते हैं तो वेस्टर्न साइड हमें ज़्यादा चौड़ा दिखता है, अर्थात अक्षांशीय स्थिति काफ़ी ज़्यादा है इसकी। अक्षांशीय स्थिति के आधार पर अगर आप देखेंगे तो लगभग ये सैंतीस डिग्री तक आपको ये फैला हुआ दिखेगा, सैंतीस डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड तक। और अगर आप पूर्वी हिमालय का विस्तार देखेंगे तो यह आपको करीब सत्ताईस अट्ठाईस डिग्री के आसपास दिखेगा। अब लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन ज़्यादा है, अर्थात टेम्परेचर जो एवरेज टेम्परेचर वेस्टर्न साइड में होगा वो कम होगा और ईस्टर्न साइड में ज़्यादा होगा, क्योंकि जब लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन हमारा ऊपर बढ़ता जाता है, अक्षांशीय स्थिति अगर हम उत्तरी ओर जाते जाएंगे तो सूर्य तापन हमें जो वार्षिक सूर्य तापन है वो कम दिखेगा और इस आधार पर वार्षिक तापमान भी हमको कम देखने को मिलता है। अब चूंकि तापमान यहाँ पर हमें कम देखने को मिलेगा वेस्टर्न साइड में, तो जाहिर सी बात है कि वर्षा की मात्रा भी तुलनात्मक रूप से कम रहेगी और हम ये कह सकते हैं कि 100 सेंटीमीटर के आसपास हमें वेस्टर्न हिमालय पर वर्षा देखने को मिलता है। और वही अगर रेनफॉल आप ईस्टर्न साइड में देखेंगे तो ये आपको 200 सेंटीमीटर के आसपास होता हुआ दिखता है। टेम्परेचर ज़्यादा है, अर्थात वहाँ पर पर्याप्त परिस्थिति है जिसके कारण वर्षा वहाँ पर हो सकती है। अब वनस्पति पर आते हैं। टेम्परेचर कम है, रेनफॉल कम है, तो जाहिर सी बात है वनस्पति भी यहाँ पर जो वनस्पति का विकास होगा, विस्तार होगा, पश्चिम हिमालय में कम दिखेगा और पूर्वी हिमालय पर ज़्यादा दिखेगा। इतना ज़्यादा दिखेगा कि आप वहाँ पर हॉटस्पॉट भी बना सकते हैं। आप देखेंगे कि जो हमारा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भारत के जितने हैं उसमें से एक हमारा पूर्वी हिमालय भी है। साथ ही बड़े-बड़े राष्ट्रीय उद्यान भी हमको पूर्वी हिमालय पर देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं वृक्ष रेखा की। वृक्ष रेखा क्या होता है? वह रेखा जिसके ऊपर या जिसके, जब आप सामान्य भाषा में समझें तो जब आप कोई पर्वत चढ़ रहे हैं तो एक ऐसी रेखा आएगी जिसके ऊपर प्राकृतिक तौर पर अब वृक्ष नहीं मिलेंगे, अर्थात वहाँ पर उस ऊंचाई पर वो उपयुक्त परिस्थिति नहीं बन पाएगी जिसके आधार पर वहाँ पर वनस्पति उत्पन्न उत्पन्न हो सके और उनका विकास हो सके। तो अगर आप वृक्ष रेखा के बारे में कहें और अगर आप पश्चिमी हिमालय पर आप चढ़ते जा रहे हैं, पश्चिमी साइड में आप चढ़ रहे हैं, तो तापमान और वर्षा की मात्रा अगर कम है, वनस्पति की वहाँ पर विकास कम है, तो वृक्ष रेखा भी आपको कम ही देखने को मिलेगी। अर्थात जब आप ऊपर चढ़ते जाएंगे पश्चिमी साइड में तो हाइट बहुत कम हाइट पर ही आपको वो रेखा मिल जाएगी जिसके ऊपर प्राकृतिक रूप पर अब वृक्ष नहीं मिलने वाले। लेकिन अगर आप वृक्ष रेखा देखें पूर्वी साइड में तो यह काफ़ी ऊपर तक वृक्ष रेखा जाती है क्योंकि यहाँ पर वो पर्याप्त परिस्थिति दिख रही है। चलिए अब वृक्ष रेखा के बाद आते हैं हिम रेखा पर। हिम रेखा क्या होता है? वह रेखा जिसके ऊपर बर्फ कभी नहीं पिघलता। अब पश्चिमी हिमालय पर अगर आप देखें तो तापमान वहाँ पर कम है, लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन उसका ज़्यादा है, तो वहाँ पर आपको ज़्यादा ठंडा जलवायु दिखेगा, जिस कारण से वहाँ पर बर्फ भी आपको ज़्यादा ढके हुए दिखेंगे। अर्थात जब आप हिमालय चढ़ रहे हैं या कोई पर्वत चढ़ रहे हैं और वह रेखा जब आपको मिल जाए जिसके ऊपर बर्फ कभी नहीं पिघलता, वो वहाँ की हिमरेखा है। तो अगर आप हिमरेखा देखें तो हिमरेखा काफ़ी नीचे तक फैला हुआ दिखेगा, क्योंकि वहाँ पर तापमान भी आपको कम देखने को मिल रहा है। लेकिन जब आप पूर्वी हिमालय पर जाते हैं तो यहाँ पर हिमरेखा आपको काफ़ी ऊपर दिखेगा, अर्थात पूर्वी हिमालय के ऊपरी भाग पर ही आपको ग्लेशियर्स या बर्फ जमे हुए साल भर दिखेंगे। अब आते हैं हम ग्लेशियर पर। जाहिर सी बात है कि ग्लेशियर जैसे कि सियाचिन, हिस्पार, बोल्तोरो, ये सारे हमको पश्चिमी हिमालय पर देखने को मिलेंगे। आप इसमें और भी अंतर डाल सकते हैं, जैसे कि अगर आपने देख लिया कि वनस्पति वहाँ पर ज़्यादा है तो आप वहाँ पर जैव विविधताओं के बारे में भी बता सकते हैं कि पूर्वी हिमालय पर जैव विविधता ज़्यादा होगी, पश्चिमी हिमालय में कम होगी। जैव विविधता अगर हमने बता दिया तो आप ये भी बता सकते हैं कि जीवाश्म की मात्रा पूर्वी हिमालय में ज़्यादा दिखेगी और पश्चिमी हिमालय में कम दिखेगी। तो इस तरीके से आप इस अंतर वाले क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हैं। तो ध्यान रखिए कि जब हमने क्वेश्चन के आंसर एक्सप्लेन किए तो कंसेप्ट के साथ साथ में हमने इन तीन पिलरों पर अपने आंसर को फिट करने का प्रयास किया। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आप करते जाइए। इस कंटेंट के अलावा भी और बेहतर कंटेंट प्रेजेंटेशन भाषा क्या हो सकता है उसकी खोज करिए। जितना ज़्यादा हो सके उतना अभ्यास करिए और अभ्यास ही आपके सुधार का एक तरीका हो सकता है। और जितना ज़्यादा आप स्वयं को यहाँ पर सुधार करते जाएंगे, जितना खुद से खुद को आप नर्चर करते जाएंगे, उतना ज़्यादा आप परफेक्शन के समीप पहुँचते जाएंगे और उतना ज़्यादा आप अपने लक्ष्य के समीप भी पहुँचते जाएंगे। साथ ही उन छात्रों के बारे में भी मैं कह दूं जिन्होंने इस Discussion Community में उत्तर लिखकर वहां पर सबमिट किया है, जो कि काबिले तारीफ उत्तर है वहां पर, जैसे कि मधुलिका डिक्सेना, पंखुड़ी तिवारी, आकांक्षा पांडे, तो उनके उत्तर एक बार आप ज़रूर जाकर देखें और आप और भी प्रयास करते जाइए और भी विषयों के आंसर वहां पर सबमिट करते जाइए। और इसी के आधार पर मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूं। धन्यवाद।
पीएससी की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।